इस केस में दो सालों से जांच चल रही है, 500 से अधिक विटनेसेस बुलाए जा चुके हैं, लेकिन एक रुपए तक का सबूत नहीं मिला, एक रुपए की रिकवरी नहीं हुई। अब ये चाहते हैं कि ठीक लोकसभा चुनाव के पहले कैसे भी करके अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट कर लें। इतना ही नहीं, इंडिया अलायंस के कई बड़े नेताओं पर ED की कार्रवाई चल रही है, उनको भी अरेस्ट कर ले ताकि मोदी जी को विपक्ष का सामना ना करना पड़े। इसीलिए ये अरेस्ट अरेस्ट की जो बातें हो रही है वो कई दिनों से BJP करती आ रही है। दूसरी बात, आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल जी हर इन्वेस्टिगेशन से कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं, बशर्ते कि वो कानूनी प्रक्रिया के तहत हो। अब तक ED के जितने भी समन्स आए हैं वो इलीगल हैं और इसीलिए हमने इस समन्स का रिस्पॉन्ड नहीं किया है।
सर ये खबर कहाँ से आई कि आज रेड होनी है?
सर ये बताइए BJP कहती है आप विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं और आपको कहाँ से भविष्यवाणी कर लेते गिरफ्तारी होनी है?
ये कहाँ से खबर आपको मिल रही है?
देखिए
और ED ने कहा है कि ये खबर फॉल्स है, झूठी है कि कोई रेड आज नहीं हो रही है। ED की तरफ से आया है।
देखिए पिछले रात को पुख्ता सूत्रों के हवाले हमें पता चला था कि ED की रेड होने वाली है, अरविंद केजरीवाल जी अरेस्ट होने वाले हैं। और आप इसकी पहले की एक क्रोनोलॉजी देख लीजिए। जब मनीष सिसोदिया जी अरेस्ट हुए थे तो सबसे पहले BJP वाले उन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि अरेस्ट होने वाले, अरेस्ट होने वाले, ED ने खारिज किया था। क्या हुआ, मनीष सिसोदिया जी अरेस्ट हुए। जब संजय जी अरेस्ट होने वाले थे तो पहले सबसे पहले BJP के नेतागण बोलना शुरू कर दिए थे कि 24 घंटे में इनकी अरेस्ट होना तैयारी आप कर लीजिए। ED ने तब भी खारिज किया था, लेकिन संजय जी अरेस्ट हुए हैं। अब पिछले 24 घंटों से आप देखिए, समन्स जारी होने से पहले BJP को पता चल जाता कि समन्स जारी होने वाला है। पिछले 24 घंटे से हर एक BJP का नेता कह रहा है कि अरविंद केजरीवाल जी अरेस्ट होने वाले हैं। मतलब साफ है कि अरेस्ट का वारंट अगर निकलेगा तो BJP के दफ्तर से निकलेगा, ED बात कार्रवाई करेगा। इसलिए हमने कहा है कि ये होना
ED कह
But ED
तय है।
रही है, ED कह रही है कि अफवाह है, ED कह रही है कि अफवाह है, आज कोई छापेमारी नहीं हो रही है, आज कोई गिरफ्तारी नहीं हो रही है।
sources, ED sources are saying that uh, this is a hoax call. अब क्या कहेंगे आप इस पे? अभी भी आपका आशंका है?
और ये आपकी खबर आपको कहाँ से मिल रही है?
नहीं नहीं, जो भी हमें सूत्रों के हवाले ही मिली है ये खबर। और आप सबने देखा कि सुबह अ, अ, पुलिस की बड़ी जो एक गैदरिंग थी अ, केजरीवाल जी के घर के बाहर थी। तो हम अब सिचुएशन को मॉनिटर करेंगे। ED का कोई आधिकारिक स्टेटमेंट हमें अब तक नहीं मिला है, लेकिन वो स्वतंत्र हैं, कभी भी अगर कुछ भी अगर उनकी प्रक्रिया होती तो हम तब उसका जवाब देंगे।
BJP.